अब्राहीम आया इस्लाम दर में स्थापन किया इस्लाम दर में स्थापन करने वाला इब्राहीम स्वाई सिती में टिकने वाला था स्वा मने आत्मा आतमामाने जोति बिंदु जोति बिंदु की इस्थिति में टिकने वाला था था, नहीं तुमको बापने बताया क्या बताया? स्वधर्मे निदनम से है तुमारी जो आतमा का धर्म है उसमें टिकना सेश्च है इसकी आलाबा जो भी धर्म में टिकने वाली है वो उतने स्रेश्च नहीं है कहिए नंबरवार बस्त देखो तुमा आतमी की स्थिती में टिकते हो तो आतमी की स्थिती में टिकने वाली आत्मे इस बाइब्रेशन जास्ति मजबूत बनाएंगे या इंद्रियों की इस्थिती में टिकने वली आत्में जास्ती पावरफुल वाइबरेशन बनाएंगी है आत्मी की स्थिती में इस्थिने वारे तुम बच्चे जो लक्षमी नारे की चित्र में दिखाया है लक्षमी नारे ने एक दूसरे को जानिंद्रियों के द्वारा रस लेते हुए नीचे गिरते हैं या नहीं गिरते हैं लक्षमी नारे की चित्र में जो ज्यान के बलय में देखाय हुए लक्षमी नारे नारे है वो ज्यान की रोशनी का बलय जो देखाया है उनकी ज्यान की दुनिया है इसलिए उनका नाम ही परता है नार आयन नार माने जल ज्यान जल आयन माने घर कहां रहते हैं ज्यानी जल ही उनका घर है तो जो ज्यान जलोन का घर है वो मन बुद्धी के आधार का आधार पर वहां रहने वाले हैं या द्रश्टी की रशना रहने वाले हैं जो संग भी कोई लक्षमी रहने दिखाए हैं ज्यान बले के अंदर वो आखों की रहसना लेने वाले हैं या मन बुद्धी की रहसना लेने वाले हैं तो वो दुनिया का वाता बना मजबूत बनाएंगे या इंद्रियों की रहसना लेने वाले दुनिया का वाता बना मजबूत बनाएंगे कौन मजबूत बनाएंगे कौन कमजूर बनाएंगे है जो मन्सा को पंट्रोल करते हैं बुद्धी को एक आगर करते हैं वो दुनिया का वातावरन ऐसा मजबूत बनाते हैं कि प्रिकृति के पांच जड़कत्तों को भी साथ्य को बना देते क्यों लक्षमी लाँ रहा ना कौन सा देखा और ध्यान से देखो उनको मन्सा सुलिया क है या व्याने उन्द्रिश कर में डीऊ के सुल बन Ό कि को आखें ग्यानि अंद्रियों में सबसे से उन आखों का रस ले रहे हैं देखो देंसे आखों का रस नहीं ले रहे हैं तो संगम युग में लगातार उनकी चड़ती कला रहती है यह गिर्टी कला में भी आते हैं चड़ती कला है सोला कला समपून से भी ऊपर की कला क्योंकि उनका जो बाप है कौन है सूर्य अंसियों का बाप कौन है जयन सूर्य तो सूर्य कलाओं में बना हुआ होता है यह कलातीत होता है कलातीत कल्यानकलपांतकारी कहा गया है 겁니다 मना वो जब सश्टी पर आता है तो जिस मुकर्र मनुसितन में प्रवेश करता है उसको कैसा बनाता है आप समान, कलातीत और सारी दुनिया का कल्यानकारी बाप बनाता है सारी दुनिया उसे स्रीकार करती है तो ऐसी स्टेज बनाने वाला बाप हमको सदाकाल की चर्थी कला में ले जाने वाला है उसके बाद सत्युक का प्रारंबो होता है उसमें पहला पहला जन्म किसका होता है रादा किसन का होता है लक्षमी नारेन के चित्र के नीचे जो लक्षमी नारेन नरसे नारेन नारी से लक्षे बनते है उने के नीचे रादा किसन का चित्र दिखाया हुआ है दिखाया है ना वो आखों का रस ले रहे हैं या मनबुद्धी का रस ले रहे हैं इंद्रियों का रस ले रहे हैं तो इंद्रियों की रसना लेने से जो स्रस्टी की पैदाइश करते हैं वो स्रस्टी नीचे जाने वाली बनेगी या उंची जाने वाली बनेगी किस्टन के बाद राधा के बाद जो भी आत्माय परमधाम से नीचे उतरती है वो उतर उतर राधा किस्टन के साथ ही साथ उतरती कला वाली होती जाती है या कला इस्थिर रहती है पहले जनम में ही पहले जनम के अंतिम छोर तक उना आत्माओं की चौधाई कला कम हो जाती है हो गई ना कारण क्या हुआ है इंद्रियों का सुख लिया बले सेष्ट इंद्रियों का सुख लिया फिर भी वो इंद्रियों का सुख लेने से सश्टी तो बढ़ती है लेकिन नीचे उतरती है या उपर चड़ती है नीचे उतरती है, जो अच्छे से अच्छा पहला पत्ता है, अबल लंबर का पत्ता मनुशी सर्टी का, वो यह नीचे उतरता है, तो जो दूसरे 500-700 करोड़ पत्ते हैं, उनका क्या हलोगा, वो और भी नीची स्टेज वाले होंगे, या उन्ची स्टेज वाले होंगे, नीची स्टेज वाले होंगे, तो देखो, उनको कहा जाता है, उतरती हुई इकलाओ वाले, क्रिष्णा है, पहला नंबर का पत्ता, जो संगम युग में, ब्रह्मा का पार्ट बजाता है, ब्रह्मा वाली आत्मा, गो आत्मा, अपने पुर्शार्थी जीवन में, उची उठती है, विश्चु का मालिक बनती है, जो बाप बनाने आया, बाप कहते हैं, मैं जब आता हूँ, तो तुम बच्चों को, आप समान बना कर जाता हूँ, तो बनती है, नहीं बनती है, क्यों नहीं बनती, कारण यह हुआ, कारण यह हुआ, क्यों बच्चा बुद्धी को, जड़त तुम्हें बुद्धी को, वो जड़त तुम्हें बुद्धी, बगवान बाप की, मुख से निकली वी बातों को, पकड नहीं पाती गहराई से, और तुम बच्चे पकड लेते हो, क्या, पकड लेते हो, तुम्हारे उन बातों को, गहराई से पकडने के कारण, तुम बच्चे, जन्म जन्मांतर जादा सुख भोगेंगे, या जो नहीं पकड़ पाते हैं वो ज्यादा सुख भोगेंगे है ज्यादा सुख कौन भोगेंगे जो पकड़ते हैं वो ज्यादा सुख भोगते है और जो नहीं पकड़ते हैं वो ज्यादा सुख नहीं भोगेंगे अच्छा फिर जो जितना उंचा उठता है वो तो नहीं नीचे गिरता है या नहीं गिरता है है नीचे जरूर गिरता है तो देखो तुम बच्चे अंतिम जनम में जा करके नीचे गिरते हो या नहीं गिरते हो क्यों गिरते हो, कारण क्या है जो तुम नीचे गिरते हो, तुमने तो उंची स्टेज का ज्यान लिया ना, ज्यान का ज्यूला ज्यूला है ना, तुमने कोई देह का ज्यूला थोड़ी ज्यूला, ज्यान के ज्यूले में ज्यूलते हो, आतिंद्रियों सुक के ज्यूले में ज तुम बच्चे एक दर्म के कल्यानकारी रूप में निमित बनते हो या सारी दुनिया के सब धर्मों के खास कर संगम युग में एक दर्म के कल्यानकारी बनते हो एक धर्म वालों को एक दर्म के फालोर्स को कल्यान की दिस्टी से देखते हो और सबको टेड़ी नजर से इनको अगद्डे में चले जाए तुमारी जो ग्यानी की दिस्टी है वो आत्मी की दिस्टी बन जाते है और आत्मी की दिस्टी बनने के कारण तुम सारी दुनिया को कल्यानकारी दिस्टी से देखते हो क्योंकि तुम कल्यानकारी बाप के अबल नमबर के बच्चित